अगले कॉलर है परीदाबाद से मुकेश हमारे साथ स्वागत है आपका परियाबाद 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 अगर आप मंदमें बश्काई परियाबाद अच्छ ठीक है फिरोजाबाद माप कीजिएगा चलिए सवाल करी अब अपना मैडम यह पूछना चाहता हूं मेरे पेट में दर्द मौमाता रहता है यह वाल है मैंने चूरन पूरन खाल दिया दवाई लेली बहुत ठीक है दिखिए पेट ठीक होना हर किसी का जरूरी है अगर सेहतमन जिंदगी चाहिए तो धनिया सौफ आमला सौट दो दो सो किराम इसमें डेड़ सो गिराम आप मिला यह नमक कलोंजी का नमक यह तरह मुश्किल से मिलेगा कोई परिशानी हो तो आप कांटक कर सकते हम आपकी मदद करने को तैयार हैं इनको घर में पॉडर बनाएं और एक चमश सुबा एक चमश शाम पानी के साथ लें तो आपको फाइद चौधरी जी दिली से हमारे साथ स्वागत है आपका आपका दो सल से पुराने खासी है दो साल पुरानी खासी है आपको ठीक आप लिख लीजे आपको कई महीने तक इलाज करना चाहिए और लिखना यह है के उन्नाब सपिस्तान अलसी सौसो गिराम लें और इसमें बीस से 30 गिराम पीपले मिलाएं आपके किचिन में जो गरम मसालों में पाई जाती है पॉडर बनाके सुबा शाम नाच्टे से पहले या खाली पेट और रात को सोते समय गरम पानी से लेना बहतर है या चाय के साथ ले ले और खटी चीजें का परेस करें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है तो बिल्कुल जैसे कि ने दो साल से खासी की इतनी जादा परेशानी है हकीम साब तो हम ये भी कह सकते हैं कि इनको इम्यूनिटी बूस्टर की भी जरुरत है इनकी इम्यूनिटी भी लो हो सकती है लिग इसके बारे में एक दवा है बहुत अच्छी जी वो इम और है मेरे जहन में यहां पर एक कॉलर हमारे साथ जुड़े थे जिन्होंने यह कहा था उन्हें पेट की दिक्कत है परिशानी है उन्होंने बहुत सारे चूरन का इस्तमाल भी किया तब भी उनका जो दर्द है वो बना रहा थोड़ी से उन्हें राहत मिली लेकिन फिर से दर्द वैसी का वैसी हो गया है बात करें त्रिफला की अगर हकीम सहाब तो त्रिफला एक ऐसी चीज है कि जो भी उसका सेवन करता है वो एकदम से रिलीफ मिल जाता है उसका मोशन पास नहीं होता मोशन लूज हो जाता है और पेट में भी थोड़ी राहत मिलती है लेकिन इसके नुकसान क्या कुछ हो सकते हैं जानना चाहूंगी और इसको अगर खाए कोई भी व्यक्ति तो उसे किस तरीके से खाना चाहिए बड़ा एहम सवाल है और कई बार मैंने इसके बारे में बताया है कि यह जो लोग आकर तिर्फला बता देते हैं और लोग इस्तमाल भी पैदा होते हैं उसका उपयोग जो करना चाहिए वो तिर्फला को तेल में तेल भी या तो अरंडी का तेल कैस्टोल ओयल जिसे कहते हैं या बड़ाम के तेल में पहले भूनना चाहिए उसके बाद इस्तमाल करना चाहिए वरना आपको कुछ दिन तो लगएगा कि आपको ब चिपकी रहती है अलसर होना लाजमी है तो तिर्फला जो लोग बताते हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि तिर्फला ना बताया करें या उसका पूरे तरीका बताया करें कि तिर्फला को तेल में भूनना यानि मर्ज करना बहुत जरूरी है वन्ना आदमी जिन्दगी भरका रोगी हो जाता है तो बिल्कु दर्श को देखिए ये बाते सिर्फ और सिर्फ आप लोग इस कारेक्रम में ही जान सकते हैं समझ सकते हैं तो अगर आप लोग अगर आप दूद घी या मक्कन काते हैं या मीट काते हैं तो कुछ दिन के लिए बन काते हैं तो बन करते हैं करना अच्छा है पांच बार गरम पानी पीएं औरलसी को ब्हूं लें ऐसा पांच सो गराम अलसी भून लें और इस में दो सो गराम आपको बिलाना है सौफ और दो सो गराम आमला इसको खुबरीक पाउडर बनाएए और इसमें कलोंजी का नमक मिलता है, इस्टैक कलॉंजी जी से कहते हैं, कलॉंजी का रसायन भी कहते हैं, इसमें सो से डेर सो ग्राम तक मिला सकते हैं और इसका एक चमश सुबा एक चमश शाम पानी से लें गरम पानी पीना आपके लिए बहुत फाइदे मन्द है अगर कुछ दिन आप इसे लेते हैं तो आपको फाइदा बूमकिन है अगले कॉलर हैं परिदबाद से राज रानी जी हमारे साथ स्वागत है आपका हाँ जी जी बताइए बहुत सांस फूल जाता है एक दम और उधर से बातरूम की भी बहुत प्रूम है बहुत बातरूम आता है एज कितनी है आपकी और हेल्थ क्या है मेरी पचपन है आप हेल्दी है कुछ? ना अब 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 भी नहीं हूँ सही हूँ वैसे तो अब अब कुछ सही गोन्वरिंगा मंगाया था ना मैंने वहाँ से अच्छा वो खा रही हूँ मैं तो कुछ फाइदा हुआ? हाँ अभी तो खा रही हूँ दस दिन हुए है, खाते हुए दिल आ आगे अब जीर सो गराम मंगाया था ना कुछ फाइदा शुरू हुआ आपको पहले से भरक है, मेरे को लगता है ठीक है ठीक है आप ISको कम भी कर सकते हैं जादा भी कर सकते हैं जरूरत के हिसाब से अधाधा गिराम लेना बहतर है और यह खतम होते होते हैं आपकी तबियत बहाल होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है राजविंदर जी लखनाव से हमारे साथ स्वागत है आपका हालो हालो हांजी एलो हम लगोने काल करा तो लीजियन ये पूछ भूला थे कि इस ने हैं अरो प्रश्ट कॉलर थे कि अंगा ने कि अधिका थे आपके तो तो बर उप्रेंग वा तो तो जार्द का अपने ने काला गोन एक बार बदायादा लेकिन वेंगों क्या थाना एदा और किसी मट्रा में लेने ठीक है ठीक है काला गौंद सिया गौंद एक ही बात है और इसकी जो प्रोटेंसी है वो आदा गिराम है आदा गिराम मतलब चने के बराबर या मट्र के दाने के बराबर इसकी गोली बना लीजे रो मेटेरियल ही लें और गोलियां बनाकर रख लें और दिन में दो बार खाने के बाद आप इसे इस्तेमाल करें आपको फाइदा शुरू होगा पांच-साथ दिन में इतना सबर आपके लिए जरूरी है अगले कॉलर है ममता देवी पंजाब से हमारे साथ स्वागत है आपका है मोना थाकूत जी बोलिया है मेरे पती के गले में दर्द है आपके हस्बें के और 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 इसली में रखने हैं जी एक तो ठाट बोलि इतली में रहते हैं इतली में रहते हैं आपके दर्द रहता है आगे क्या बोला आप ने उसके जले में रहता है और दवाई तो जहां से बेज सकते हैं माजू नार केर सुबा शाम गरम पानी से ले और नौर्मली भी वो गरम पानी ही पिया करें अगर यह दो-तीर महिने लेते हैं तो उनको फायदा होना मुंकिन है यहां से लेकर भेज सकते हैं आप इटली कोई आने जाने वाला हो या अब तो फ्लाइट भी जाने लगी है या कोई आने वाला हो या जाने वाला हो उसके साथ उनकी सेवा कर सकते हैं तो बिलकुदर दर्श को देखिए बार-बार कहा जा रहा है कि अगर मैडिसेन रिलेटिट कोई क्वेरी होती है या पिर आप नहीं समझ पाते कि गौन मॉरिंगा का कैसे इस्तमाल करना है या फिर गौन सिया का कैसे इस्तमाल करना है तो आप ये सब हेलप लाइन नंबर पे जुड़के भी अपना सारा सवाल कर सकते हैं क्योंकि समय यहां पर बहुत कम होता है और हम यहीं चाहते हैं कि जो भी दर्शक हमारे साथ जुड़े वो जल्दी से जल्दी नुसके जाने के उनके लिए कौन सा नुसका बहतर है किस नुसके को अपना के वो रोग मुक्त जी हैं तुरंत इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पे लगातार दिखाये जा रही हैं आईए बात कर लेते हैं अगले कॉलर से हमारे साथ परमजीत को और हैं पंजाब से स्वागत है आपका कब्स जी और अच्छित कर दिख लेगी हैं और अपके लेख लेगी हैं देटा बढ़ानिया तल्वनजी आपकी हो जीरा स्वाप टे काला नम्धाली हैं तो ओमेनो गर मैशिकार जान दीगी हैं ते जे हो बढ़ानिया दूजी यह मतलब ओ उट्वरा तनिया ओधे लिए से आपको एक तो पांच बार गरम पानी पीना चाहिए खूब गरम और इसे ज्यादा भी पी सकते हैं, इससे भी बड़ा पेट अच्छा होता है और कमर के लिए आप गौन सिया आदादा गिराम सुबा शाम खाने के बाद लें और एक और नुस्खा है वो आप कोशिश कर लिए देखिए एक तो बेल पत्थर जब आया करे उसको खुब खाया करी बेल पत्थर यानि पत्थर बेल जो आती है जिसका शर्बत वगरा भी मिलता है जब हो तो खुब खाया करी नहीं हो तो फिर आपको इसका मुरबा मिलता है एक क्तला सुबा शाम इसका मुरबभा मिलता है वो लिया करें और ये अरणडी का तेल कहते हैं गाउं drama की जबान में और कास्टॉल अलब भी कहते हैं जो मेटिकल स्टोर पर मिलता है एक चम्मज सुभा एक चम्मज शाम गरम पानी में या गरम दूद में मिलाकर आप इसे पी लिया करें मुझे अमीद है आपको फायदा मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है कमलेश जी पंजाब से हमारे साथ स्वागत है आपका जी बोलिये सवाल करिये अपना मेडम मेरे कोछ जो रखिस कपना происходит मेरे काख विद ख रखिया टिक है जहँ जिजेख विद ख रखिया और एक मेरे जो पिश का मन्हाँ मैं गिर पड़ी थी, मतलब तेड़ा चुड़ गया, उससे मैं चल नहीं पाती, और सांस पूलता है, और देनों पर गोड़ों में सूजन है, एज बता दिये अपनी, जैसे आपने बताया ना, गोड़ अखेरा है, मतलब आपके यहां से मिल जाए तो अच्छा है, जो जुआ यहां ने मिलती है, आप बेज देवा, ठीक है, ठीक है, जो लिए ओमर दराज लग रही हैं आप, तकरीबन 55-60 साल आपकी उमर या उससे ज्यादा हो सकती है, बहुत ऐतियास से जिन्दगी गुजारी, क्योंकि आपकी जो हड़ी है, वो टेड़ी जुड़ गई आपने बत दारिये, तो बगएर तकलीफ के जिन्दगी आप गुजार सकते हैं, अगर ये 100-200 गराम आप खरीद के इस्तमाल करें, तो आपकी सूजन भी उतरना मुम्किन है, दर्द भी मुम्किन ठीक होना, गुटनों का दर्द हो, कमर का दर्द भी ठीक होना मुम्किन है, जी, नेक् प्रबलम भूत है, तो मतलब कुछ भी खाते हो, तो जैसे बैक आजाता है, एंफिर भोग इस वाक्त है, एज कितनी है आपकी इस वक्त? मेरी एस 32 एल, अच्छा बच्चा देखो, अगर कुछ भी खाते ही आपको परिशानी होने लगती है, तो हमें चाहिए कि एक सॉनोग राफी करा लें, ताकि हम पता चले कि पेट में क्या है, ऐसे लोगों को अक्सर पित्ते में पत्री पाई जाती है, तो पित्ते में पत्री है, तो फिर पित्ते का ही इलाज होगा, या उसको ही रिमूव करना पड़ेगा पत्री को, उस से पहले आपको फायदा मुमकिन नही हैं और अगर वैसे कोई तकलीफ है इसके अलावा तो वो सब का इलाज हो सकता है इलाज यह है कि पांच गिलास गरम पानी आप पिया करने दिन में बार बार खुब गरम पानी एक घंटा पैदल चला करें और एक नस्का बड़ा केमती है वो आप खुद भी बना सकते हैं कि अलसी भून कर उसका पाउडर बना लें अलसी का और दो-तीन सो गिराम अलसी लेके आप इसका पाउडर बना ले और इसमें दो-सो गिराम तीन सो गिराम अलसी, दो-सो गिराम धनिया और दो-सो गिराम इसमें मिलाईए सौफ इसका पाउडर बना ले जे और इसमें देड़ सो गिराम आपको मिलाना है ये नमक कलोंजी कहलाता है कलोंजी का ऐस्टेक भी कहते है इसे और नमक कलोंजी भी कहते है ये रसायन होता है कलोंजी का इसमें मिला लीजे डेड़ सो ग्राम और इसका पॉडर एक चमश सुबा एक चमश शाम गरम पानी से लेने से आपको फाइदा मुम्किन है